आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि एम्स की ऑफिशियल वेबसाइट पर बीएससी नर्सिंग का जो एंट्रेंस एग्जाम होना है उसके क्या-क्या अपडेट्स आए हुए हैं, और साथ ही बात करेंगे कि जो आपका एंट्रेंस एग्जाम है बीएससी नर्सिंग का वो कब हो सकता है, उसके बारे में भी मैं आपको आगे बताने वाला हूं। तो सबसे पहले बात करते हैं अपडेट के बारे में। अगर आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाएंगे तो वहां पर आपको पता चलेगा कि यहां पर कुछ सीटें बढ़ा दी गई हैं एम्स में। जैसा कि आपको पता था कि सात एम्स आते थे, अगर आप एंट्रेंस एग्जाम दोगे aiims BSC Nursing का तो आपको सात एम्स में से कोई सा एक एम्स मिल जाएगा। लेकिन यहाँ पर एक और एम्स बढ़ा दिया गया है, वो है एम्स गोरखपुर। इसमें साठ सीटें बढ़ा दी गई हैं। ये बहुत ही ज़्यादा खुशी वाली बात है हर स्टूडेंट के लिए, क्योंकि अब आपके एडमिशन के चांसेस बढ़ने वाले हैं। तो अगर आपकी रैंक थोड़ी सी और हाई आती है तो भी आपको आराम से यहाँ पर एडमिशन मिल जाएगा। वैसे मैंने आपको पहले भी बता रखा है कि हर अपडेट आपको मिलने वाला है, और जो एम्स के टॉपर हैं वो आपको एक प्रो-, प्रॉपर एनालिसिस करके बताएंगे कि आपको कितने मार्क्स पर कौन सा एम्स मिल जाएगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, और नीचे Instagram टेलीग्राम का लिंक है, आप हमसे वहाँ पर भी जुड़ सकते हैं और अपने डाउट पूछ सकते हैं। और डिस्क्रिप्शन में दिल्ली यूनिवर्सिटीज़ के गवर्नमेंट कॉलेजेस के अपडेट के बारे में भी मैंने बताया है, नीचे आपको लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ पर जाकर देख सकते हैं। अब बात करते हैं आपके डाउट्स के बारे में। काफ़ी सारे स्टूडेंट ने मुझसे पूछा कि क्या एग्ज़ाम कैंसिल हो सकता है, क्या कैंसिल हो जाएगा। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला है। aiims BSC Nursing का एंट्रेंस एग्ज़ाम है वो कभी भी कैंसिल नहीं होगा, चाहे थोड़ा डिले हो जाए लेकिन आपका कैंसिल नहीं होगा। और जो एग्ज़ाम मोड होगा वो आपका ऑफलाइन होगा, यानी आपको ऑफलाइन ही जाकर देना होगा, जो आपके सेंटर्स आपको एडमिट कार्ड में मिलेंगे। रही बात काउंसलिंग की, तो काउंसलिंग आपको ऑनलाइन ही करवानी होगी, काउंसलिंग आपकी ऑनलाइन ही होगी। लेकिन जो ओपन राउंड काउंसलिंग होती है वो आपकी ऑफलाइन होती है, वो आपको एम्स दिल्ली में ही आकर करवानी होती है। रही बात वैक्सीन की, तो आप अगर आपने अभी तक वैक्सीन नहीं लगवाई है तो आप लगवा लो, क्योंकि अगर एडमिट कार्ड के अंदर मेंशन होता है कि आपको एक डोज लगा होना चाहिए तो फिर आपको जब भी लगवानी होगी। तो इससे फ़ायदा ये है कि आप अभी वैक्सीन लगवा लें, क्योंकि आपको भी पता, मैं आपको पर्सनली सजेस्ट करूंगा कि आप अभी जाकर वैक्सीन लगवा लो, क्योंकि आपको भी पता है कि अगर थर्ड वेव आ जाती है और गवर्नमेंट लॉकडाउन लगा देती है, अगर उसी लॉकडाउन के अंडर आपका पेपर होता है तो सिर्फ उन्हीं स्टूडेंट्स को या फिर उन्हीं लोगों को बाहर जाना अलाउ होगा जिन्होंने वैक्सीन लगवा रखी होगी। और रही बात एम्स के एडमिट कार्ड की, अगर एम्स के एडमिट कार्ड में ये मेंशन होता है कि आपको वैक्सीन लगवाई होनी चाहिए, आपको वैक्सीन लगी होनी चाहिए, तो आपको भी पता है कि जो वैक्सीन सेंटर है वहाँ पर वैक्सीन अवेलेबल नहीं है। तो जितना जल्दी आप लगवा लोगे उतना ही फ़ायदा होगा, क्योंकि अगर आप अपॉइंटमेंट लेते हो तो कम से कम आपको एक हफ़्ता या फिर दो हफ्ते या फिर एक महीने का भी वेट करना पड़ सकता है। तो आजकल तो वैक्सीन का सिस्टम ये है कि आप सीधा जाओ वैक्सीनेशन सेंटर पर और डायरेक्ट वैक्सीन लगवा लो। तो आप ज़रूर लगवाएं वैक्सीन।
बात करते हैं सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाले क्वेश्चन के बारे में। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ने मुझे व्हाट्सएप पर, Instagram पर, टेलीग्राम पर मैसेज किया और मुझसे पूछा कि सर आप हमें बताइए कि AIIMS का जो BSC Nursing का एंट्रेंस एग्जाम है उसकी क्या डेट होने वाली है, एडमिट कार्ड कब रिलीज़ होंगे। तो मैं आपको बता दूं कि AIIMS की ऑफिशियल वेबसाइट पर अभी भी कोई भी नोटिस रिलीज़ नहीं हुआ है ऑफिशियली कि आपको वहां पर कंफर्म डेट पता चल सके। और आपको बता दूं एडमिट कार्ड के बारे में, तो एडमिट कार्ड में आपको डेली चेक करना होगा, यानी डेली आपको लॉगिन करके देखना होगा और वहां पर ही आपको एडमिट कार्ड का अपडेट मिलेगा। और रही बात आपको लॉगिन के इशू की, कि जो काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को लॉगिन का इशू आ रहा है तो वो नहीं आने वाला है। आपको एक हफ्ते तक आपको वेट करना है और रोज़ चेक करते रहना है। और अगर आप AIIMS में कॉल करोगे या फिर आप अगर उन्हें ईमेल करोगे तो वहाँ से आपको सिर्फ एक ही रिस्पॉन्स मिलेगा कि आप एक ऑफिशियल नोटिस का इंतज़ार कीजिए, जब तक ऑफिशियल नोटिस नहीं आएगा हम आपको कुछ भी नहीं बता सकते, ऐसा रिप्लाई उनकी तरफ से आने वाला है। तो और ये बात सिर्फ AIIMS दिल AIIMS के बारे में नहीं है, जितने भी एग्ज़ाम है बाकी नर्सिंग के जो एग्ज़ाम है उनमें भी यही हो रहा है। किसी का भी एडमिट कार्ड अभी रिलीज़ नहीं हुआ है और काफ़ी सारे के तो अभी फॉर्म्स रिलीज़ ही नहीं हुए हैं। तो आपको बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है, आपको अपनी प्रिपरेशन पर ध्यान देना है। और रही बात एडमिट कार्ड की रिलीज़ की, तो आपके एक अगस्त तक आपके एडमिट कार्ड रिलीज़ हो जाएंगे और जो आपका एग्ज़ाम होगा वो 10 से 15 अगस्त के बीच में होगा, नहीं तो 10 से 20 अगस्त के बीच में आपका एग्ज़ाम हो सकता है। इससे ऊपर आपका एग्ज़ाम नहीं जाने वाला है क्योंकि आपका सेशन जो है वो काफ़ी ज़्यादा डिले हो जाएगा अगर एग्ज़ाम सितंबर में होगा, क्योंकि अभी आपकी काउंसलिंग भी होनी है, काउंसलिंग के बाद आपको सीट अलॉटमेंट भी होना है, तो बहुत सारे काम अभी रह गए हैं। अगर AIIMS ने डिले कर दिया सितंबर में एग्ज़ाम तो उसका जो सेशन है वो काफ़ी ज़्यादा लेट हो जाएगा और AIIMS ऐसा नहीं करेगा। और AIIMS ये पहली बार ही कर रहा है, कभी AIIMS ने ऐसी गलती नहीं की कि इतना ज़्यादा पेंडिंग कर दिया हो। तो आपको बिल्कुल भी घबराना नहीं है, आपको अपडेट मिलता रहेगा, आपको छोटे से छोटा अपडेट और आने वाले टाइम्स में आपको जितने भी गवर्नमेंट कॉलेजेस हैं उनके बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ, जैसे L H L H M M C हो गया, लेडी हार्डी मेडिकल कॉलेज हो गया और आपके जो दिल्ली यूनिवर्सिटीज़ के जो बाकी कॉलेजेस हैं उनके अपडेट भी आपको इसी चैनल पर मिलते रहेंगे। तो आप बिल्कुल बेफिक्र हो जाओ, आप सिर्फ वेट करो थोड़ा सा और आप डेली चेक करते रहो AIIMS की ऑफिशियल वेबसाइट को। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।